Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित 2nd ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2024 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार फर्स्ट पेपर के लिए मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपने 32 मॉडल पेपर है वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना 33 नंबर का मॉडल पेपर है, कुल 100 प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं और हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में देखने को मिलेगा। दोस्तों, कम से भी कम इस पेपर के अंदर आपके 80 प्रश्न है वो सही होने ही चाहिए, थोड़ा इजी है, ठीक है। और अगर आपने पिछले 32 मॉडल पेपरों का अगर टेस्ट नहीं दिया है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा 2nd Grade Model Paper 2024 के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछले मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना मॉडल पेपर नंबर 33। देखिए पहला प्रश्न है, चूलिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों चूलिया जलप्रपात है ये कौन सी नदी पर स्थित है ये अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ये चंबल नदी पर बना हुआ है। दोस्तों चूलिया जलप्रपात और कहाँ पर है ये? ये चित्तौड़गढ़ में है। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। सेकंड नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, गंगा की सहायक नदी नहीं है। गंगा की सहायक नदी कौन सी नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों देखिए गोमती है, सोन है, घाघरा है, रामगंगा है, कोसी है, ठीक है, यमुना है। ये क्या है? ये गंगा की सहायक नदियां हैं, लेकिन मानस नहीं है। मानस है ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तीन नंबर प्रश्न है, पृथ्वी दिवस जिस दिन मनाया जाता है वह है। पृथ्वी दिवस किस दिन मनाया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस है वो मनाया जाता है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चार नंबर का प्रश्न है, निम्न में से ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। निम्न में से ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च पर्वत शिखर है तो वो कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बताइए कौन सा है? तो वो है कोसिउस्को। कोसिउस्को है ये दोस्तों ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पे डियागो गार्सिया द्वीप जहां स्थित है वह है, बताइए कहां पर है ये द्वीप है? डियागो गार्सिया द्वीप। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ये द्वीप स्थित है दोस्तों हिंद महासागर में। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सिक्स नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, उत्तर पूर्वी शीत मानसूनी पवनें किस तट के सहारे वर्षा करती है? उत्तर पूर्वी शीत मानसूनी पवनें किस तट के सहारे वर्षा करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कोरोमंडल तट के सहारे ये वर्षा करती है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा।
सात नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सी प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च पर्वतीय चोटी है? निम्न में से कौन सी प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च पर्वतीय चोटी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अन्नाईमुड़ी। तो यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अन्नाईमुड़ी की ऊंचाई कितनी है? तो दोस्तों छब्बीस सौ पचानवे मीटर है, ये अन्नाईमुड़ी की ऊंचाई है। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, भारत का अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार कितना है? भारत का अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार कितना है? तो दोस्तों वो है आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश एवं अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक है। ये भारत का अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार है। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नौ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से सुमेलित नहीं है, कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों देखिए एक तरफ नदी है, दूसरी तरफ सहायक नदी है। देखिए मिसिसिपी नदी की सहायक नदी ओहियो है, बिल्कुल सही है। अमेजन की सहायक नदी मडे है, इरा ये है दोस्तों इसकी सहायक नदी। और मर्रे नदी की सहायक नदी है डार्लिंग, बिल्कुल सही है। और यहाँ पर देखिए हांगहो नदी की सहायक नदी यहाँ पर मीन दे रखी है जो कि इसमें गलत दे रखी है। दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए हांगहो नदी को ही पीली नदी भी कहते हैं, ठीक है, और ये चीन में बहती है। इसकी सहायक नदी दोस्तों एक तो है वी नदी, ठीक है, एक है दोस्तों ताओ नदी, कौन सी? ताओ नदी, और एक है दोस्तों इसमें फेनी नदी, ठीक है। ये तीन नदियां हैं वो हांगहो नदी की सहायक नदियां हैं। यहाँ पे मीन है वो गलत दे रखा है, तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, मलक्का जलडमरू मध्य अलग करता है। मलक्का जलडमरू मध्य अलग करता है, तो ये किसको अलग करता है? ये अलग करता है दोस्तों मलेशिया और सुमात्रा को ये अलग करता है, ये मलक्का जलडमरू मध्य। तो यहाँ पर अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। ग्यारह नंबर का प्रश्न है, एक दिन में कितनी बार समुद्री पानी में ज्वार आते हैं? एक दिन में कितनी बार समुद्री पानी में ज्वार आते हैं? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दो बार। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, दो बार। बारह नंबर का प्रश्न है, केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड स्थित है। केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये जोधपुर में है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, जोधपुर में है। आगे देखिए, ऑपरेशन फ्लड का संबंध है, बताइए ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो दोस्तों ये संबंध है किससे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये श्वेत क्रांति से संबंध है। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, श्वेत क्रांति से इसका संबंध है ऑपरेशन फ्लड का, ठीक है।
आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे चौदह नंबर का प्रश्न है, उन्नीसवीं पशु गणना के अनुसार राजस्थान में भेड़ों की संख्या में वर्ष 2007 से 2012 के मध्य कमी हुई है। उन्नीसवीं पशु गणना के अनुसार राजस्थान में भेड़ों की संख्या में वर्ष 2017 से 2012 के मध्य कमी हुई है, तो कितने प्रतिशत की कमी हुई है? तो दोस्तों इसमें 18.86% की कमी हुई है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। पंद्रह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, कृषि वर्ष 2017-18 के दौरान राजस्थान में कुल खाद्यान्नों का उत्पादन हुआ। कृषि वर्ष 2017-18 के दौरान राजस्थान में कुल खाद्यान्नों का उत्पादन हुआ, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें दो सौ पच्चीस पॉइंट बयासी लाख टन। दो सौ पच्चीस पॉइंट बयासी लाख टन है ये दोस्तों कृषि वर्ष 2017-18 के दौरान राजस्थान में कुल खाद्यान्नों का उत्पादन हुआ। तो यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सोलह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए अवार्ड जो कि प्रशिक्षण में उत्कृष्ट कार्य हेतु राजस्थान राज्य द्वारा खेल प्रशिक्षक को दिया जाता है। बताइए वह अवार्ड जो प्रशिक्षण में उत्कृष्ट कार्य हेतु राजस्थान राज्य द्वारा खेल प्रशिक्षकों को दिया दिया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें गुरु वशिष्ठ अवार्ड। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, गुरु वशिष्ठ अवार्ड। सत्रह नंबर प्रश्न इसमें देखिए, किस संभाग में धनिया की पैदावार सर्वाधिक है? बताइए कौन से संभाग में धनिया की पैदावार सर्वाधिक है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा संभाग में, हाड़ौती क्षेत्र आ जाता है इसमें। तो यहाँ पर डी नंबर सॉरी सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कोटा संभाग में। आगे देखिए अठारह नंबर का प्रश्न है, सात से नौ नवंबर 2017 तक ग्राम ग्लोबल राजस्थान एग्रोटेक मीट का आयोजन राज्य के किस जिले में किया गया? सात से नौ नवंबर 2017 तक ग्राम ग्लोबल राजस्थान एग्री एग्रीटेक मीट का आयोजन किस जिले में किया गया? तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ये आयोजन किया गया था दोस्तों उदयपुर में। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्न में से किस योजना का उद्देश्य लंबित राजस्व अदालती मामलों को निपटाना है? निम्न में से किस योजना का उद्देश्य लंबित राजस्व अदालती मामलों को निपटाना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों न्याय आपके द्वार। यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, न्याय आपके द्वार। आगे देखिए, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायत से संबंधित है। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायत से संबंधित है, बताइए कितने मद हैं? ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, उनतीस मद हैं ये ग्यारहवीं अनुसूची में है।
तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भारत की विदेश नीति में पड़ोस पहले की नीति किसने प्रारंभ की? भारत की विदेश नीति में पड़ोस पहले की नीति किसने प्रारंभ की? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये प्रारंभ की नरेंद्र मोदी ने। तो यहाँ पर अपना इसमें right answer A number option बिल्कुल सही। आगे देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में गोवध निषेध राज्य के नीति निर्देशक तत्व का एक भाग है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व है दोस्तों अनुच्छेद 36 से लेकर अनुच्छेद इक्यावन तक है और इसमें अपने को बताना है कि गोवध निषेध है वो कौन से अनुच्छेद में है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अनुच्छेद 48 में। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तेईस नंबर प्रश्न है, भारत शासन अधिनियम 1935 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का अपने को चयन करना है। भारत शासन अधिनियम 1935 से संबंधित है ये कथन सारे के सारे, अपने को बताना है कि इनमें से चार कथनों में से कौन कौन से कथन है वो सत्य है, वो बताना है। देखिए, भारत शासन अधिनियम में 110 धाराएं और 12 अनुसूचियां थी, गलत है दोस्तों। इसमें 321 तो धाराएं थी और 10 अनुसूचियां थी। तो यहाँ पर पहला कथन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। दूसरा देखिए, इस अधिनियम में ऐसे अखिल भारतीय संघ की स्थापना की व्यवस्था की जिसमें प्रांत एवं देशी रियासतें इकाइयों के रूप में शामिल थे, बिल्कुल सही है दोस्तों, ये बिल्कुल सही है। प्रांत एवं देशी रियासतें इकाइयों के रूप में शामिल थे, बिल्कुल सही, यानी कि दूसरा कथन है वो अपना इसमें सही है। तीसरा देखिए, इसमें इस अधिनियम ने केंद्र एवं इकाइयों के मध्य शक्तियों का विभाजन दो सूचियों, संघीय सूची एवं प्रांतीय सूची में किया, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। देखिए दो सूची में नहीं, तीन सूची में किया था, संघीय, राज्य और समवर्ती। संघीय सूची में विषय थे दोस्तों 59, ठीक है, राज्य सूची में थे 54 और समवर्ती सूची में थे 36, ठीक है। बात कर रहा हूं मैं भारत शासन अधिनियम 1935 की। तो यहाँ पर तीसरा कथन भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। चौथा देखिए, अपशिष्ट शक्तियां गवर्नर जनरल को दी गई, बिल्कुल सही है, यानी कि अपना इसमें सिर्फ दो ही सत्य है, एक तो दूसरा और एक चौथा। तो यहाँ पर कूट भाषा में उत्तर देना था, तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, दूसरा और चौथा इसमें सत्य है। आगे देखिए, राज्य का मुख्य सचिव कार्य करता है, राज्य का मुख्य सचिव कार्य करता है, तो दोस्तों इसमें देखिए कैबिनेट सचिव के रूप में कार्य करता है, बिल्कुल सही है, ठीक है। मुख्यमंत्री के सलाहकार के रूप में कार्य करता है, बिल्कुल सही है। सचिवों के मुखिया के रूप में कार्य करता है, बिल्कुल सही है। सिविल सेवा के प्रधान के रूप में कार्य करता है, ये भी बिल्कुल सही है। राज्य के प्रधान के रूप में ये गलत दे रखा है दोस्तों, राज्य का जो मुख्य सचिव है वो राज्य के प्रधान के रूप में कार्य नहीं करता है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार, ये सही है। तो कूट भाषा में उत्तर देना था, तो यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पच्चीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में राज्य प्रशासन के विदित प्रमुख हैं। राजस्थान में राज्य प्रशासन के विदित प्रमुख है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें राज्य के राज्यपाल। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, राज्य के राज्यपाल। छब्बीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए एक तरफ मुख्यमंत्री है, दूसरी तरफ कार्यकाल है, ठीक है। अब अपने को दोस्तों यहाँ पर सुमेलित करना है, ठीक है। देखिए जगन्नाथ पहाड़िया का, जगन्नाथ पहाड़िया का जो कार्यकाल है वो दोस्तों उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ इक्यासी तक था। बरकतुल्ला खान का जो कार्यकाल है वो है दोस्तों उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ तिहत्तर तक था। भैरव सिंह शेखावत का कार्यकाल है ये दोस्तों उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक था। और मोहनलाल सुखाड़िया का जो कार्यकाल है ये उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ सत्तावन तक था, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन एक दो चार, तीन एक दो चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तीन एक दो चार कर लेना। आगे देखिए सत्ताईस नंबर का प्रश्न है, राज्य के मुख्य सचिव को अवशिष्ट वसीयतदार कहा जाता है, जिसका अर्थ है, बताइए। राज्य के मुख्य सचिव को अवशिष्ट वसीयतदार कहा जाता है, जिसका अर्थ है दोस्तों, उसका अर्थ है वह ऐसे सभी कार्य करता है जो विशिष्ट रूप से किसी सचिव को आवंटित नहीं किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पे एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से पहले राजस्थान राज्य के प्रमुख माने जाते हैं, बताइए। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से पहले राजस्थान राज्य के प्रमुख है वो कौन माने जाते थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन, तो राज प्रमुख माने जाते थे। तो यहाँ पर इसमें right answer C number option बिल्कुल सही। उनतीस नंबर का प्रश्न है, सुमेलित करना है। एक तरफ है राज्य सचिवालय में रैंक है, दूसरी तरफ है भूमिका या कार्य, यानी कि उनके कार्य क्या हैं। दोस्तों इसमें देखिए शासन सचिव का जो कार्य है, शासन सचिव का जो कार्य है वो है दोस्तों नीति निर्माण का। क्या कार्य है? नीति निर्माण का, ठीक है। परियोजना अधिकारी का कार्य है कार्यक्रम क्रियान्वयन का, बिल्कुल सही है। अनुभाग अधिकारी का जो कार्य है वो है दोस्तों संपूर्ण पर्यवेक्षण। और सहायक का कार्यक्रम है, सॉरी सहायक का जो कार्य है वो है दोस्तों बजट क्रियान्वयन। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों दो एक तीन चार, दो एक तीन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
आगे देखिए, राजस्थान सचिवालय पुनर्गठन समिति उन्नीस सौ उनहत्तर में अध्यक्ष थे, तो वो कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मोहन मुखर्जी थे। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन सही, मोहन मुखर्जी। इकतीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान के राज्यपाल के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। निम्न कथनों पर अपने को क्या करना है? विचार करना है। देखिए, राज्यपाल के संबंध में कूट भाषा में अपने को उत्तर देना है कि कौन सा कथन है वो राज्यपाल के संबंध में सही है। देखिए, वह राजस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलाधिपति हैं, गलत हो जाएगा दोस्तों। देखिए, राज्यपाल नहीं होते केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलाधिपति, ये होते हैं राष्ट्रपति। और वर्तमान में दोस्तों आप सभी को पता है जो मुर्मू जी हैं ये कुलाधिपति हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहला कथन गलत। दूसरा देखिए, वह राज्य के किसी भी लाभ के पद को धारण कर सकते हैं, दोस्तों गलत दे रखा है, नहीं कर सकते लाभ के पद को धारण। वह रेड सॉरी वह Indian Red Cross Society Rajasthan राज्य शाखा के अध्यक्ष हैं, बिल्कुल सही है। तीसरा कथन इसमें सही है। चौथा देखिए, उन्हें संविधान के अंतर्गत कोई सविवेक कोई सविवेक शक्ति प्राप्त नहीं है, तो दोस्तों ये भी इसमें गलत दे रखा है, सविवेक की शक्ति प्राप्त है राज्यपाल को। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक ही सत्य है, वो है तीसरा ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, केवल तीन। बत्तीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल एक समिति की अनुशंसा पर करते हैं जिसका अध्यक्ष होता है, जिसका अध्यक्ष होता है तो दोस्तों उसका अध्यक्ष होता है मुख्यमंत्री। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान मानव मानव अधिकार आयोग अस्तित्व में आया। राजस्थान मानव अधिकार आयोग अस्तित्व में आया तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें 18 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को। 18 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को राजस्थान मानव अधिकार आयोग है वो अस्तित्व में आया। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौंतीस नंबर प्रश्न है, दक्षिण राजस्थान की भील जनजाति का निम्न में से कौन सा नृत्य नाट्य के रूप में किया जाता है? दक्षिण राजस्थान की भील जनजाति का कौन सा नृत्य नाट्य के रूप में किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गौरी नृत्य। तो यहाँ पर इसमें सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। पैंतीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से किस राजपूत शासक द्वारा नेह तरंग रचित है? निम्न में से किस राजपूत शासक द्वारा नेह तरंग रचित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों राव बुद्ध सिंह के द्वारा ये पुस्तक रचित है नेह तरंग। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। छत्तीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, लांगुरिया नृत्य होते हैं, लांगुरिया नृत्य होते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लांगुरिया नृत्य हैं ये कैला देवी के मंदिर में होते हैं ये लांगुरिया नृत्य। तो यहाँ पर है बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, कैला देवी के मंदिर में होते हैं लांगुरिया नृत्य।
सैंतीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, जयपुर में तीज की सवारी किस माह में निकाली जाती है? जयपुर में तीज की सवारी कौन से माह में निकाली जाती है? दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन में ए कर लेना, श्रावण माह में निकाली जाती है दोस्तों ये तीज की सवारी, ठीक है। राइट आंसर यहाँ पे ए नंबर का ऑप्शन कर लेना, श्रावण माह में। देखिए रोजाना टेस्ट देना है आपको, आपको अपना स्कोर भी पता लगेगा कि आपका स्कोर है वो क्या रहने वाला है, ठीक है। और ज़्यादा सुनने से आपको ज़्यादा याद होगा, तो जितनी ज़्यादा हो सके सुनने की कोशिश करना है आपको, ठीक है। अड़तीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान का प्रसिद्ध बेणेश्वर मेला किस माह में भरता है? ये तो दोस्तों सभी को पता होगा, माघ पूर्णिमा को ये मेला भरता है। यहाँ पर खंडित शिवलिंग की पूजा होती है। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए, गोपाल उदय हुक्मा जीवन चित्रकला की किस शैली से संबंधित थे? गोपाल उदय हुक्मा जीवन चित्रकला की किस शैली से संबंधित थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आमेर जयपुर शैली के। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, आमेर जयपुर शैली के। चालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्नांकित में से किस दुर्ग को यूनेस्को ने विरासत दुर्ग घोषित नहीं किया है? निम्नांकित में से किस दुर्ग को यूनेस्को ने विरासत दुर्ग घोषित नहीं किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मांडलगढ़, ठीक है। दोस्तों आपने एक ट्रिक सुनी होगी, चीकू गाजराम, ठीक है, तो वही है जैसलमेर, आमेर और गागरोन, तो इसमें यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल है, लेकिन मांडलगढ़ नहीं है। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर और आभानेरी का हर्षत माता मंदिर निम्न में से कौन सी स्थापत्य शैली में बने हैं? किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर और आभानेरी का हर्षत माता मंदिर कौन सी स्थापत्य शैली में बने हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें गुर्जर प्रतिहार शैली में बने हुए हैं। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्न में से कौन बिश्नोई संप्रदाय का संस्थापक था? बिश्नोई संप्रदाय का जो संस्थापक था वो था दोस्तों कौन? तो वो थे जाम्भोजी। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, संत मावजी का संबंध है, ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, संत मावजी का संबंध है वो डूंगरपुर से है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौवालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दे, देखिए, एक तरफ लोक देवता है, दूसरी तरफ है मुख्य स्थल है। गोगा जी का मुख्य स्थल गोगामेडी में है, बिल्कुल सही है। पाबू जी का मुख्य स्थल कोलूमंड जोधपुर में है, बिल्कुल सही है। तेजा जी का मुख्य स्थल परबतसर नागौर में है, बिल्कुल सही है। मल्लीनाथ जी का जो मुख्य स्थल है वो दोस्तों तिलवाड़ा बाड़मेर में है। कहाँ पर है? तिलवाड़ा बाड़मेर में, ठीक है। यहाँ पर पिचाक है वो गलत दे रखा है, तो यहाँ पर डी बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, शंकर राय देव समिति का गठन धौलपुर और भरतपुर राज्यों की जनता की इस बात के लिए राय जानने के लिए किया गया था कि वे राजस्थान अथवा उत्तर प्रदेश किसमें मिलना चाहते हैं। इस समिति के अध्यक्ष सहित कितने सदस्य थे? इस समिति में अध्यक्ष सहित कितने सदस्य थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें दोस्तों अध्यक्ष सहित तीन सदस्य थे। तो यहाँ पर अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। छियालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से डूंगरपुर राज्य प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष थे। निम्न में से डूंगरपुर राज्य प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष थे तो वो कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों भोगीलाल पांड्या। तो यहाँ पर अपना इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा भोगीलाल पांड्या। सैंतालीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा समाचार पत्र 1920 में विजय सिंह पथिक ने वर्धा से प्रकाशित किया था? निम्न में से कौन सा समाचार पत्र है 1920 में विजय सिंह पथिक ने वर्धा से प्रकाशित किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों राजस्थान केसरी। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, राजस्थान केसरी है इन्होंने, सॉरी राजस्थान केसरी नामक है जो समाचार पत्र है ये विजय सिंह पथिक ने 1920 में प्रकाशित किया था। राइट आंसर इसमें सी नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, संप सभा की स्थापना किसने की? ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, संप सभा की जो स्थापना है वो गोविंद गिरी ने की। यहाँ पर डी नंबर का option right answer. Pandit Nenuram Sharma किस प्रजामंडल से संबंधित थे? तो कौन से प्रजामंडल से संबंधित थे? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा प्रजामंडल से संबंधित थे। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्न में से किस राजपूत शासक ने विजय कटकातु की उपाधि धारण की? तो विजय कटकातु की उपाधि है ये धारण की दोस्तों महाराणा राज सिंह ने। महाराणा राज सिंह ने विजय कटकातु की उपाधि धारण की। यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्न में से कौन से राजपूत सरदार हल्दी घाटी युद्ध में राणा प्रताप के पक्ष में लड़े थे? बताइए, कूट भाषा में अपने को उत्तर देना है कि निम्न में से कौन से राजपूत सरदार हल्दी घाटी के युद्ध में राणा प्रताप के पक्ष में लड़े थे? देखिए, राम सिंह तंवर, जिन्हें राम शाह के नाम से जाना जाता है, बिल्कुल सही है, ये लड़े थे। जाला बीदा भी लड़े थे, रावत कृष्ण रावत कृष्णदास चुंडावत ये भी लड़े थे। यहाँ पे जो अशोक परमार है, ठीक है, ये दोस्तों राणा सांगा के पक्ष में लड़े थे, ना कि राणा प्रताप के पक्ष में, ठीक है। तो यहाँ पर एक दो तीन है, ये तो इसमें क्या है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे आप कूट भाषा में कर लेना दोस्तों, एक दो तीन इसमें क्या है, सत्य है, ठीक है। आगे देखिए बावन नंबर प्रश्न है, किस राजपूत सरदार ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा के घायल हो जाने के बाद उनका राज चिन्ह धारण करके युद्ध जारी रखा था? किस राजपूत सरदार ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा के घायल हो जाने के बाद उनका राज चिन्ह धारण करके युद्ध जारी रखा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है वो है दोस्तों इसमें झाला अज्जा। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, झाला अज्जा।
तिरपन नंबर प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से किस रचना में अमीर खुसरो ने चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का वर्णन किया है? निम्न में से किस रचना में अमीर खुसरो ने चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का वर्णन किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें खजाइन उल फुतू है, खजाइन उल फुतू है। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, रणथंभौर की विजय के उपरांत अलाउद्दीन खिलजी ने इस दुर्ग को अधिकार मिल सौंपा था, यानी कि रणथंभौर के विजय के उपरांत दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी ने इस दुर्ग को किसके अधिकार में सौंपा था? ये तो सभी को पता होना चाहिए दोस्तों, सेकंड ग्रेड में ये प्रश्न पूछा भी जा चुका है। राइट आंसर हो जाएगा वो है उलूग खां को सौंपा गया था दोस्तों। देखिए अलाउद्दीन खिलजी के दो सेनापति थे, एक नुसरत खां और एक उलूग खां। नुसरत खां है वो इस युद्ध में मारा गया था, उलूग खां बचा तो उसको ये दुर्ग सौंप दिया था। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए, अरुणराज के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और कूट भाषा में अपने को उत्तर देना है कि कौन से कथन है वो अरुणराज के बारे में सत्य है। देखिए, अपने राज्यकाल के प्रारंभ में उसने एक गजनवी आक्रमण को खदेड़ दिया, बिल्कुल सही है। वह मालवा के नरवर्मन को पराजित करने में असफल रहा, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। इसमें अर्णोराज ने मालवा के शासक नरवर्मन को पराजित किया था, असफल नहीं रहा था, पराजित कर दिया था, सफल रहा था, तो दूसरा नंबर का इसमें गलत हो जाएगा। उसने चालुक्य नरेश जयसिंह सिद्धराज की पुत्री से विवाह किया, बिल्कुल सही है। वह अपने ही पुत्र द्वारा मारा गया, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर आ, सिर्फ और सिर्फ दूसरा कथन है वो इसमें गलत है, बाकी तीन सत्य है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर दोस्तों इसका राइट आंसर आप कर लेना एक तीन चार, ये इसमें क्या है, सत्य है। ठीक है, छप्पन नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार राजवंश की सैन्य शक्ति एवं समृद्धि का उल्लेख किया है? निम्न में से किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार राजवंश की सैन्य शक्ति एवं समृद्धि का उल्लेख किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें सुलेमान ने। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सुलेमान ने किया है। आगे देखिए सत्तावन नंबर प्रश्न है, यहाँ पर देखिए बैराठ में प्रथम उत्खनन किसके नेतृत्व में किया गया था? बैराठ सभ्यता में प्रथम उत्खनन है वो किसके नेतृत्व में किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों दयाराम साहनी के नेतृत्व में किया गया था। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, दयाराम साहनी के नेतृत्व में। आगे देखिए, राजस्थान में सर्दी की वर्षा कहलाती है। राजस्थान में सर्दी की वर्षा कहलाती है तो दोस्तों ये इसको मावठ कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें right answer C number option. आगे देखिए, राजस्थान में सॉरी राजस्थान के किस जिले में बांका पट्टी फैली है? तो दोस्तों बांका पट्टी फैली है तो ये अजमेर और नागौर क्षेत्र में फैली है। अजमेर ऑप्शन में नहीं दे रखा, नागौर इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर फ्लोराइड की मात्रा है वो अधिक है, इससे क्या है कि शरीर में कुबड़ हो जाते हैं, ठीक है, यानी कि पीठ है वो झुक जाती है। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। साठ नंबर का प्रश्न है, निम्न में से राजस्थान का कौन सा क्षेत्र बालों का स्तूप मुक्त है?
निम्न में से राजस्थान में कौन सा क्षेत्र बालू का स्तूप मुक्त है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वह है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है फलोदी पोखरण है, ये बालू का स्तूप मुक्त है। तो यहाँ पर बी डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। इकसठ नंबर प्रश्न है, निम्न में से राजस्थान में कौन सी नदी रुंडित सरिता कहलाती है? निम्न में से कौन सी नदी रुंडित सरिता कहलाती है? राइट आंसर हो जाएगा, ये प्रश्न भी पूछा जा चुका है, सही उत्तर हो जाएगा वो है बाणगंगा। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, बाणगंगा इसका राइट आंसर। आगे देखिए, किसका संबंध है सवाई माधोपुर से नहीं है? बताइए किसका संबंध सवाई माधोपुर से नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए बनास नदी, मोरेल और गंभीरी, ये तीनों नदियां हैं वो सवाई माधोपुर से बहती है, लेकिन गंभीरी नदी है ये सवाई माधोपुर से नहीं बहती। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे तिरसठ नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में निम्न में से कौन से जिले मुख्यतः बीहड़ प्रभावित है? तो कौन से जिले मुख्यतः बीहड़ प्रभावित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कोटा, सवाई माधोपुर, धौलपुर। कोटा, सवाई माधोपुर, धौलपुर ये मुख्यतः बीहड़ प्रभावित क्षेत्र है। तो यहाँ पे ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, पश्चिमी राजस्थान में पश्चिमी रेतीला मैदान की पूर्वी सीमा निम्न में से कौन सी संवर्षा रेखा बनाती है? पश्चिमी राजस्थान में पश्चिमी रेतीला मैदान की पूर्वी सीमा निम्न में से कौन सी संवर्षा रेखा बनाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चालीस सेमी। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा चालीस सेमी। पैंसठ नंबर का प्रश्न है, निम्न में से किस जिले की सीमा गुजरात से स्पर्श नहीं करती है? बताइए कौन से जिले की सीमा गुजरात से स्पर्श नहीं करती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें प्रतापगढ़। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रतापगढ़, इसका बिल्कुल सही। छियासठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, बोराट पठार जिसके मध्य स्थित है वह है। बोराट पठार है ये किसके मध्य स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कुंभलगढ़ एवं गोगुंदा के मध्य ये स्थित है बोराट का पठार। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सड़सठ नंबर प्रश्न है, लूणी नदी के प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है? लूणी नदी के प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों रंगाई छपाई उद्योग, रंगाई छपाई उद्योग। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अड़सठ नंबर प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से कौन सी पहाड़ियां मध्य अरावली श्रेणी में स्थित है? निम्न में से कौन सी पहाड़ियां मध्य अरावली श्रेणी में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मेरवाड़ा पहाड़ी। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा मेरवाड़ा पहाड़ी। आगे देखिए 69 नंबर प्रश्न है, राजस्थान में स्थित थार मरुस्थल में कौन सा बालू का स्तूप का प्रकार नहीं है? बताइए राजस्थान में स्थित है थार मरुस्थल में कौन सा बालू का स्तूप का प्रकार नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पैराबोलिक है, तारा है, बरखान है, लेकिन दो राउंड नहीं है। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही।
सत्रह नंबर प्रश्न है, वर्ष 2015 की तुलना में राजस्थान में वन क्षेत्र में वर्ष 2017 की रिपोर्ट के अनुसार कितने वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है? तो कितने वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चार सौ छियासठ वर्ग किलोमीटर की इसमें वृद्धि हुई है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में स्थित जलप्रपात कौन सा है? राजस्थान में स्थित जलप्रपात कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा मेनाल जलप्रपात है ये दोस्तों, राजस्थान में है ये जलप्रपात। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राज्य में किस दशक में जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई? राजस्थान में किस दशक में जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है अपना इसमें कौन सा? तो दोस्तों वर्ष 1911 से 1921 के मध्य ऋणात्मक वृद्धि है वो दर्ज की गई। तो यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान की ग्रेनाइट सिटी के रूप में किसे जाना जाता है? ग्रेनाइट सिटी के नाम से दोस्तों जालोर को जाना जाता है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान में ताम्रयुगीन सभ्यताओं में से सबसे प्रमुख सभ्यता है वो कौन सी है? ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, आहड़ सभ्यता। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भारत में मुस्लिम साम्राज्य का संस्थापक बना है, बताइए भारत में मुस्लिम साम्राज्य का संस्थापक है वो किसे माना जाता है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों मोहम्मद गोरी। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, पांच महान झीलें कहाँ स्थित है? पांच महान झीलें कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये स्थित है उत्तरी अमेरिका में। राइट आंसर इसमें ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय पशु है। ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय पशु क्या है? तो वो है कंगारू। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, लोहा इस्पात उद्योग में कौन सा शक्ति का साधन सर्वाधिक प्रयुक्त होता है? लोहा इस्पात उद्योग में कौन सा शक्ति का साधन सर्वाधिक प्रयुक्त होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कोयला। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, कोयला। आगे देखिए, महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से शुरू किया था? महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से शुरू किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये दांडी से शुरू किया। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, दांडी से। 80 नंबर प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय अखंडता दिवस कब मनाया जाता है? भारत में राष्ट्रीय अखंडता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दोस्तों 19 नवंबर को राष्ट्रीय अखंडता दिवस मनाया जाता है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित प्रश्न है वो प्रारंभ हो चुके हैं। 20 प्रश्न शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित परीक्षा में पूछे जाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे वुडवर्थ के अनुसार सीखना है। वुडवर्थ के अनुसार सीखना क्या है? सीखना विकास का प्रक्रम है। तो यहाँ पर अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है। मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है तो वो क्या कहलाती है दोस्तों? ये कहलाती है मन तथा शरीर का विकास। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मन तथा शरीर का विकास।
आगे देखिए, बाल अध्ययन का पिता किसे कहा जाता है? बाल अध्ययन का पिता किसे कहा जाता है? तो दोस्तों ये स्टेनले हॉल को बाल अध्ययन का पिता है वो कहा जाता है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भाषा विकास का सिद्धांत नहीं है। भाषा विकास का सिद्धांत कौन सा नहीं है दोस्तों? वो है अतिरिक्त शक्ति का सिद्धांत। अतिरिक्त शक्ति का सिद्धांत है ये, भाषा विकास का सिद्धांत है ये नहीं है, ठीक है, बाकी तीनों हैं। तो यहाँ पर अपना इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्राय लड़कियां गणित में कमजोर होती है। प्राय लड़कियां गणित में कमजोर होती है, यह यह दोस्तों अनुसंधान आधारित धारणा है, ठीक है। बुद्धिलब्धि 110 से अधिक है, विस्तृत शब्दकोश, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी हैं, ठीक है। ये दोस्तों इनमें क्या है कि प्राय लड़कियां गणित में कमज़ोर होती है, तो ये कारण है। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, वह वह परीक्षण है जिसमें बच्चों को प्रारंभिक बिंदु से लेकर अंतिम बिंदु तक सही रास्ता खोजना होता है कहलाता है। वह परीक्षण जिसमें बच्चों को प्रारंभिक बिंदु से लेकर अंतिम बिंदु तक सही रास्ता खोजना होता है कहलाता है, तो वो क्या कहलाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है भूल भुलैया कहलाता है। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, मानवीय विकास में आनुवंशिकता एवं परिवेश की भूमिका के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन समुचित नहीं है? सर सॉरी समुचित है। दोबारा देखिए इस प्रश्न को, मानवीय विकास में मानवीय विकास में आनुवंशिकता एवं परिवेश की भूमिका की सॉरी भूमिका के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन समुचित है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इसमें कौन सा कथन सही है वो बता रहा हूं मैं आपको। विकास के विभिन्न क्षेत्रों में आनुवंशिकता एवं परिवेश सापेक्षित सापेक्षिक प्रभाव परिवर्तनशील है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, एक अध्यापक या अध्यापिका ने पाया कि एक विद्यार्थी वर्ग बनाने में कठिनाई अनुभव कर रहा है। उसने अनुमान लगाया कि वह हीरे का चित्र बनाने में भी कठिनाई करेगा। उसने निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित होकर अनुमान लगाया? बताइए, उसने निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित होकर अनुमान लगाया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विकास एक व्यवस्थित क्रम में होने की प्रवृत्ति से संबंध है। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा आनुवंशिकता से निर्धारित नहीं होता है? तो कौन सा आनुवंशिकता से निर्धारित नहीं होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अभिवृत्ति। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा अभिवृत्ति। आगे देखिए, सबसे अधिक गहन और जटिल सामाजिकरण होता है।
सबसे अधिक गहन और जटिल सामाजिकरण होता है, राइट आंसर हो जाएगा किशोरावस्था के दौरान। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से किसका अर्थ आकार बढ़ने से है? तो किसका अर्थ आकार बढ़ने से है? राइट आंसर हो जाएगा वो है अभिवृद्धि। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अभिवृद्धि। आगे देखिए, व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से किसमें भिन्न होते हैं? व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से किसमें भिन्न होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों विकास की दर में। तो यहाँ पर अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अंतर्मुखी व्यक्तित्व का प्रकार है। अंतर्मुखी व्यक्तित्व का प्रकार है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मनोवैज्ञानिक प्रकार। यहाँ पर इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, गिलबर्ट के अनुसार पिछड़े बालकों की बुद्धि लब्धि होती है। गिलबर्ट के अनुसार पिछड़े बालकों की बुद्धि लब्धि होती है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पिचासी से कम होती है। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। 95 नंबर प्रश्न है, प्रतिभाशाली बालकों में निम्न विशेषता होती है। प्रतिभाशाली बालकों में निम्न विशेषता होती है तो वो होती है बुद्धि लब्धि 110 से अधिक, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा का संबंध संवेग कौन सा है? बताइए। मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा का संबंध संवेग कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आश्चर्य। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा आश्चर्य। आगे देखिए, विधायकता की मूल प्रवृत्ति किस अवस्था में विकसित होती है? विधायकता की मूल प्रवृत्ति किस अवस्था में विकसित होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें दोस्तों बाल्यावस्था में। तो यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बाल्यावस्था में। आगे देखिए, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि क्योंकि दोस्तों बच्चों की सीख बच्चों की विकास दर भिन्न होती है और वह भिन्न तरीकों से सीख सकते हैं। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें। निन्यानवे नंबर का प्रश्न है, सामाजिक नियमों व कानून के विरुद्ध व्यवहार करने वाला बालक हो कहलाता है। सामाजिक नियमों एवं कानून के विरुद्ध व्यवहार करने वाला बालक कहलाता है, तो वो क्या कहलाता है? राइट आंसर हो जाएगा बाल अपराधी कहलाता है। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, बाल अपराधी। आगे देखिए, बच्चे जैसा व्यवहार करना एक उदाहरण है। बच्चे जैसा व्यवहार करना एक उदाहरण है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रतिगमन है। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा।
तो दोस्तों प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताएं और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।